निरे रेगा रेगा मामा पापा आमा गा रे सा साड़े रे सा लाद़ मामा गा लाद़ मा नीजा दाद़ मामा लाद़ मेरा एक तू ये माही मैं तेरी बंधिया सांबरे तुरे बिन जिया जाए ना औरे पिया औरे पिया बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम आलेकूम नाजरी निकरामी टाप लीटिंग अर्दू इसलाम अबाद से मैं हूँ आपका होस जवाद जाहिर अबासी और आज मैंने आपके लिए एक अनोखा टैलेंट ढूंड निकाला है सरजमीन पाकिस्तान के कैपिटल से और नाजरी निकरामी अगर हमारे प्रोसी मुल्क इंडिया को इस टैलेंट का पता चाल जाए तो यकीन कीजिए कि चुरा कर ले जाएंगे ऐसे के जैसे कतरीना कैफ लोगों के दिलों को चुरा लिया करती है नादरी गरामी इनका टैलेंट में आपको बताता चलूँ के ये हमारे पाकिस्तान के माया नाज सिंगर खान साथ उस्तादों के उस्ताद नुसरत फतेली खान साथ की रंगीन फोटो कापी हैं जब एक लंबे के लिए ये गा रहे होते हैं तो अगर आप इनकी पिक्चर को न देखें तो आपको इन्दाज़ा ही नहीं होता कि ये हमारे खान साथ उस्तादों के उस्ताद नुसरत ततली खान साथ गा रहे हैं या फिर ये मुसन तहसीन जी महसन तहसीन मैं इसली कह kingdom है रह है यहां पर सिर्फ और सिर्फ तहसीन अली भाई को और इन से आपको मैं गप्शप भी लिगवाता हूं और आपको गाना भी सुनवाता हूं रात फतेली खान और अपनी composition भी सुनाएंगे और सबसे पहले तो मैं भाई की request पूरी करूंगा जो इनको बड़ा अच्छा गाना लगता है क्या इस तो डाड़ा दुख आए हाए हाए नुसरत सापका जी जी इस तो डाड़ा दुखना कोई इस तो डाड़ा दुखना कोई प्यार ना विच् किसे दा हा यार ना विच्छडे इस तो डाड़ा दुख ना कोई इस तो डाड़ा दुख ना कोई प्यार ना विच्छडे किसे दा यार ना विच्छडे किसे दा यार ना विच्छडे जबर दस में चाहूंगा कि विदाउट वेस्टिंग टाइम आप नुस्वत अदली खान साब के एक गाना और सुना दें जी जरो जरो रात यूं दिल में तेरी बूली हुई याद आई जैसे वीराने में चुके से बहारा जाए जैसे सहरा पे होले चले बादम सी जैसे बीमार को बेवजह करारा जाए आप बैठे हैं बालिम पे मेरी मौत का जोर चलता नहीं है आप बैठे हैं बालिम पे मेरी मौत का जोर चलता नहीं है जबर्दस माशाला आप ने पूरा पूरा कापी किया हुए खान साब को मुझे यह बताईएगा कितना अर्सा लगा आपको जी मुझे मैं तो बहुत चोटी सी उमर में बच्पन से ही मुझे गाने का शोग था फिर मैंने बच्पन से ही स्टूडियो लाइन जोइन की और का मैं गाता भी हूँ कंपोज भी भाहिया मेरे साथ होते बड़े वो मौसीन अली है मैं तैसीन अली हो लेकिन हमने जोइंट मिल के रखा है मौसीन तैसीन आएगा और वैसे हमारे स्टूडियो का नाम हाइनोड म्यूजिक है हाइनोड द म्यूजिक स्टेशन तो हम लोग इसक तो मतलब हर बंदा तफ ताइम इस टाइम पे गुजा रहा है आपको आइडिया है इस चीज का तो बस यह सारी चीज है क्योंके इतना ताइम हम लोगों ने गुजा रहा है कि हम दूसरे बंदे को स्ट्रगल दे देखते रहा है तो कोशिच होती है कि यार उसको थोड़ी ह कर दे पुश अप कर दे कुछ इसके असानी इसके लिए कर दे तो इन्शाला नया टैलेंट भी ले के आएंगे उनका गाना भी रिकॉर्ड करेंगे पर मोट भी करेंगे इन्शाला तो अच्छा मुझे आप यह बताएगा मैंने देखा वैसे अनुसर वदिली खान साब को क में और मुझे यह बताएगा के रात्फेषे अधरली खान साब के ऑनदर ना जलक आते है खान साब की क्या रात्फेरी खान साब को भी गाना गा लेते हैं पाकिस्तानी यह भी बिल्कुल घलकुल रात्छा साहब का गाना सुनाएं मैं यह देखना चाहता हूं कि वह नुसरत साब ने हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन की है और आज के दोर में भी हर बंदे की जुबान पर नुसरत साब है तो देखें वो क्या काम करके गए है कि आज तक हम लोग उनको याद करें तो वह बहुत बड़ी दुनिया है फिर रहत साब के साथ टाइम स्पेंड तो माशला जिस तरह वह बड़ी दुनिया इस तरह रहत साब भी बड़ी दुनिया है लापाक उनको और भी जिन्दगी से दे कामे आप करें मालिक बहुत खुबसरत बात की है यकीन आपको ये करनी भी चाहिए थी क्योंकि आप खुद खुबसरत इंसाने में चाहूंगा क nga आप रहत साब का गाना सनाएं जी रहत साब का बिल्कुल मुझे बहुत मेरा मौस्ट ऊरे पीः जो भीया हो हो और पिया अच्छा और इस गाने में एक special part है जो मुझे बहुत ज्यादा मेरा favorite है जो रहत साब ने किया सरगम का तो इसलिए मैंने पूरा गाना रोक के मैंने का आपको special जरा prominent होना चाहिए क्योंकि मेरा favorite है ने रे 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 गा रे गा मा मा पा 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 आ कर दो से रे सिर्डे रे सार रामा मं मगा याना महने रामा मा माम एलिटा अरिसरे hem पात좌 तो डूल्य मारा थूरो है तार और प्मक्ष रे रे बहुत पा पना मासा यह ने से डे रे च तहित म一ज़े मैं हम तो ये स्पेशली मेरा बड़ मॉस्ट फेवरिट है तो इसलिए गाना मुझे वैसे भी मतलब एक बड़ा अच्छा सुफी इजम का अच्छा त्यार किया है अच्छा माशारा से आपने राथ फदिली खान साब कभी सुनाया असुफ और नुसुत फदिली खान साब माशारा उपने राथ-फदिली-ख 민주 गान साब कभी सेनाया आप पुमबोजर भी ओ दोनों भाई заключ थे भी हो कोई अपना भी सुना उन थे? अजा इस्तव देवर भाई अनोंच में बहुत सारी खेयर ची है तो एक वह इस अच्छारा अनकारीब में लॉंच करूंगा बड़ी प्यार कंपोजिशन है पंजाबी की सूफी है मेरा एक तुमे माही मैं तेरी बंदियां वाउ तो वो इंशाला आपको सुनाएंगे यह बाई मौसिन बाई और मैंने मिलके हम लोगों ने बड़ा इस पर कंपोजिशन भी हमें यह कंपोजिशन तीन बजे रात को मतलब हमें आया हमार मुनियम लेके शुरू हो गया है तो मैं जरूर सुनाता हूँ आपको मेरा एक तुमाही मैं तेरी बंदियां मेरा एक तुमाही मैं तेरी बंदियां अच्छा और इसका जो स्पेशल हम लोग ने अंतरा लिखा है वो इसलिए लिखा के सम टाइम आपको मतलब के पैरेंट्स पोर्ट नहीं का रहे होते हैं वो कह रहे हैं किन चक्रों में लगा वह किन का हमों में लगा तो वह सारे हालात मदे नजर रखके हमने मतलब अब यह बैसिकली मौला ली सरकार को मुखाब कर गई हम लोगों ने किया है कि इसका अंतरा माशाला बड़ा अच्छा लिखा है भाई ने भी और हमने मिल के कंपोजिशन भी बड़ी अच्छी है मापे मैं नू जली ते शुदेर केंदे रंदेने केंदेने मैं नहीं किसे कम दी जग नू वी लोड ने हुण मेरे होण दी रो रोके रहियां मैं समदी मेरा एक सूर ए मैं तेरे नाल मंगियां मेरा एक तू ए माही मैं तेरी बंदियां माशाला से चागें आप अच्छा मुझे आप ये पताएं आपका ये इंस्ट्रुमेंटल वर्क है ये भी आप से सुनेंगे लकिन इस हवाले से आप मुझे बताईएगा कि आज तक कितने लोगों को आपने प्रिपेर किया है कि यह लूगे बालका एंक टो मतलब बतलब्द इस इन लोगों को कि या और जो मतलब के लोगे है हुमारे जो नए लड़के मिन को विखहया साथ ले के चलते हैं उन का काम भी करते है वस इस तरह सिलसला कन बैद आप में से किसी को भी अगर गुलुकारी का शोग हो स्पेशली जो वाश्रूम सिंगर है ना जो वाश्रूम में बैट के सिंगिंग करते हैं तो आप लोगों को भी मुखा दिया जाता है तहसीन भाई की तरफ से आप आएं स्टूडी के अंदर आपका गाना रिकार्ड किया जाएगा आप अपनी सिंगिंग को वाश्रूम से बाहर निकालें और दुनिया में च्छा जाएं और अपना नाम पैदा करें ये जितने भी बड़े बड़े गुलुकार हैं ये सारे फस्ट अफाल वाश्रूम सिंगर ही होते हैं और फिर रूम सिंगर बनते हैं और उसके बाद बड़े बड़े आडिटॉरियों में जाके परफॉर्मिक्स दिखाते हैं अच्छा तहसीन भाई में चाओंगा क्योंके माशाला खान साब को आप बड़ा अच्छे अंदास से कापी करते हैं तो खान साब का ना कोई आप की पसंद का कोई गाना हो जाए जी बिलकुल बिलकुल मैं आपको सनाता हूँ और उससे पहले मैं आपको कुछ बिताता है मेरीौ जमी तो ऐसी जमी है जमी पे ऐसी जमी नहीं है हसी है सारा जहाने लेकिल हसी ऐसा कोई नहीं है खैबर ओ पंजाब सिंद बलो चिस्तान बाग एदल कश्मीर गिलगित बलतिस्तान मैं हूँ पाकिस्तान मैं हूँ पाकिस्तान मैं हूँ पाकिस्तान तो यह हम लोगों ने बड़ा इस पर बड़ी मेनत की हम ने यह 4 डेस में कम्प्लेट किया इसका मतलब वीडियो भी इसका audio भी और इसको हमने पांच फे दिन सब्मेट करवा दिया था पिटी वी में तो वो माशाला वहां से में बड़ी प्रजीराई मिलिया और बड़ा उन्होंने तावन किया और बड़ा या अच्छा हमें रिस्पॉंस मिला वहां से हमने विन किया तो उसके साथ इंशाला जरूर आपको अब नुसर तुरे बिन जी आजाए ना सावरे तुरे बिन जी आजाए ना जलू तेरे प्यार में करू इल्तिजार तेरा किसी से रहा जाए ना सावरे तुरे बिन जी आजाए ना जाने खुदा मेर मा तेरे सिवा कोण मेरा हो वी ना तुम वी जुदा होग झाल